दिल्ली में प्रदूषण की बड़ी वजह पंजाब में जलाई जाने वाली पराली है। बीजेपी ने पंजाब सरकार पर सवाल उठाए। जवाब में केजरीवाल और भगवंत मान ने अपनी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सफाई दे डाली।
पंजाब में विगत वर्ष से 34 प्रतिशत का इजाफा है, पराली जलाने में 34 प्रतिशत, an increase of 34 percentage. और वहीं जहां हमारी सरकार है हरियाणा में, मैं धन्यवाद दूंगा हरियाणा के मुख्यमंत्री खट्टर साहब को कि वहां तीस दशमलव छह प्रतिशत की गिरावट है। आप देखिए केवल आज आज में ही तीन हजार छह सौ चौंतीस आग जल रही है पराली की पंजाब के अंदर।
पंजाब में हमारी सरकार है, अगर पंजाब में पराली जल रही है उसके लिए हम, हमारी सरकार, हम जिम्मेदार हैं। हम इसकी जिम्मेदारी लेते हैं कि पंजाब में अगर पराली जल रही है। अभी हमारी सरकार को बने हुए छः महीने हुए हैं। छः महीने बहुत छोटा पीरियड होता है। भिवानी, गुड़गांव, बहादुरगढ़, जींद, मानेसर, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, गाज़ियाबाद और राजस्थान में भिवाड़ी, इन सभी शहरों में हवा सीवियर कैटेगरी में है। जितनी ख़राब दिल्ली में उतनी ख़राब इन सभी शहरों में है। ये वक्त फिंगर पॉइंटिंग का नहीं है, ब्लेम गेम का नहीं है, एक दूसरे को गाली देने का नहीं है, इतने सेंसिटिव मुद्दे पे राजनीति करने का नहीं है। उससे समाधान नहीं निकलता। हम करते रहे राजनीति, वो कहते रहे केजरीवाल जिम्मेदार है, हम कहते रहे वो जिम्मेदार है, इससे कोई समाधान तो नहीं निकलता, जनता को इससे, इससे फ़ायदा तो नहीं होता।
और केजरीवाल पिछले सात साल से दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। पहले जब भी प्रदूषण की बात होती थी तब वो सारा ठीकरा पड़ोसी राज्य पंजाब पर फोड़ देते थे। अब पंजाब में भी आम आदमी पार्टी की सरकार है तो पंजाब का नाम लेना बंद कर दिया है।
आज केजरीवाल ने कहा कि प्रदूषण के लिए दिल्ली या पंजाब की सरकार जिम्मेदार नहीं, लेकिन सवाल अब ये कि आखिर जिम्मेदार कौन।
और कम करेंगे, लेकिन दिल्ली में जितना ट्रांसपोर्ट, दिल्ली का अपना डस्ट और दिल्ली की इंडस्ट्री सारा मिला के जो प्रदूषण दिल्ली का अपना है वो डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में है। अभी चार सौ पार कर गया। तो ये जो चार सौ पार किया है, ये अचानक पच्चीस अक्टूबर के बाद कोई, अ, दिल्ली में अचानक एक रात में इंडस्ट्री नहीं बढ़ गई, एक रात में इतना ट्रांसपोर्ट नहीं बढ़ गया, गाड़ियाँ नहीं बढ़ गई, तो जाहिर, जाहिर है कि ये सारा पराली को जलाने की वजह से हो रहा है। तो जो पंजाब और हरियाणा सरकारें कह रही है कि पराली इस बार जल ही नहीं रही, वो गलत है।
पास के पड़ोसी राज्यों से, हरियाणा से और पंजाब से ये सारा धुआं आता है अपना। इस टाइम जो हवा चलती है ना, वो पंजाब और हरियाणा से हवा दिल्ली की तरफ आती है, वो सारा धुआं दिल्ली के अंदर आके ऊपर आसमान पे छा जाता है। उसकी वजह से हमारा सारा इतना प्रदूषण हो जाता है, हमारी हवा खराब हो जाती है। तो अब एक तो मेरी खट्टर अंकल से और कैप्टन अंकल से गुजारिश है, हाथ जोड़ के हमारे बच्चों का ख्याल रखो।
इसमें केवल आम आदमी पार्टी इसकी जिम्मेदार नहीं है, केवल केजरीवाल इसका जिम्मेदार नहीं है, केवल दिल्ली और पंजाब की सरकारें इसकी जिम्मेदार नहीं है। इसके कई सारे कारण हैं, कई लोकल कारण हैं, कई रीजनल कारण हैं। एक राज्य की हवा एक राज्य में नहीं रहती, इधर से हवा उधर जाती है, उधर से हवा इधर आती है। तो जैसा हम कई बार कह चुके हैं कि इसमें केंद्र सरकार को आगे आके इसके ऊपर इसके ऊपर स्पेसिफिक कदम उठाने पड़ेंगे ताकि उत, पूरे उत्तर भारत को प्रदूषण से बचाया जा सके। ये पूरे उत्तर भारत की समस्या है।
तो देखिए, आपको arvind kejriwal के हमने 2018, 2019, 2022 के बयान सुनाए और किस तरह से विरोधाभास तीनों बयान में। पहले वही केजरीवाल जो जब पंजाब में कांग्रेस की सरकार थी और हरियाणा सरकार को अक्सर दोषी ठहराते थे, लेकिन अब जब उनकी खुद की सरकार पंजाब में है तो इससे उन्होंने पलड़ा झाड़ लिया। दिल्ली में प्रदूषण की वजह से ग्रैप यानी कि ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान का चौथा फेज लागू कर दिया गया। अब इसका मतलब क्या है ये समझिए। ट्रकों की एंट्री पर बैन लग गया और सिर्फ आवश्यक सेवा वाले ट्रकों को ही छूट दी जाएगी।
अब जैसे सीएनजी और इलेक्ट्रिक ट्रकों को एंट्री की छूट होगी इसमें। सीएनजी और इलेक्ट्रिक क्योंकि ये कोई फॉसिल फ्यूल इस्तेमाल नहीं करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ते हैं, माल ढोने वाली डीजल गाड़ियों को इजाजत नहीं होगी। अब बीएस यानी भारत स्टेज सिक्स है, उन्हीं डीजल गाड़ियों को अब अलाउ किया जाएगा अंदर। फ्यूल से चलने वाली गाड़ियों के ऊपर भी अब पाबंदी लगेगी। पीएनजी से चलने वाली इंडस्ट्रीज को छूट दी गई है।
इसके अलावा कंस्ट्रक्शन साइट पर रोक लगा दी गई है, यानी कि अब जहां भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा हो, चाहे वो लोगों के घर बन रहे हो, कोई इमारतें बन रही हो, या जहां भी काम चल रहा है कंस्ट्रक्शन का, उसमें रोक रहेगी। प्रदूषण की वजह से नोएडा में 8 नवंबर तक ऑनलाइन क्लासेस के आदेश जारी कर दिए गए। पहली से 8वीं तक ऑनलाइन क्लास अनिवार्य कर दी गई है। इसके अलावा क्लास 9 से 12 तक ऑनलाइन क्लास का सुझाव भी दिया गया है, क्योंकि इन दिनों एयर क्वालिटी इंडेक्स बेहद खतरनाक स्तर पर है और कह सकते हैं ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि इस वक्त 700-800 तक आंकड़ा पहुंच चुका है और ये लोगों के लिए किस तरह से नई-नई बीमारियां लेकर आ रहा है, आप एयर क्वालिटी इंडेक्स को देखकर अंदाजा आसानी से लगा सकते हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।